हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम बिट्टू तिवारी है और आप सभी का हमारे YouTube channel CSIR NET JRF mathematical sciences में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे gate 2007 का क्वेश्चन है, यही डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो क्वेश्चन है ये आपका linear programming problem के अंदर जो टॉपिक है ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, वहाँ से लिया गया है और टू मार्क में पूछा गया है। तो यहाँ पे जो है क्वेश्चन अच्छा है, इंटरेस्टिंग है। क्वेश्चन का जो लैंग्वेज है वो थोड़ा सा लेंदी है, बट जिस स्टूडेंट ने उसकी लैंग्वेज को समझ लिया अच्छे तरीके से तो उसको ये क्वेश्चन इजी रहने वाला है। ठीक है, आज के इस वीडियो में इस क्वेश्चन को हम डिटेल में स्टडी करेंगे और यहाँ पे जो है जो भी आपकी कन्फ्यूजन रहेंगी वो यहाँ पे दूर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, इससे पहले मैं हम आपको बता देते हैं कि जो आपका 2023 क्या है, जो आपका 2023 का पेपर हुआ है CSIR NET का, उसके अंदर हमने calculus of variation plus integral equation एक वीडियो में उसको डिस्कशन किया है कंप्लीट, प्लस और यहाँ पे जो है ODE PD प्लस में आपका linear programming problem का जो क्वेश्चन था उसको हमने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन किया है। फिर हमने पार्ट ए mathematical science का जो पेपर था उसके अंदर जो पार्ट ए के टोटल आपके 20 क्वेश्चंस थे उन सभी क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया, उसका आंसर क्या है। यदि आपने इन सभी वीडियोज़ को नहीं देखा है तो सबसे पहले उन सभी वीडियोज़ को देख लीजिए, फिर यहाँ पे ये क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ठीक है, इसके बाद जो है उसको देख लीजिएगा और उन सभी वीडियोज़ की जो लिंक होगी आपको डिस्क्रिप्शन, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेगी, वहाँ पे जाके आप क्लिक करके सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आज का यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन का यहाँ पे स्टेटमेंट रीड करते हैं। क्वेश्चन का यहाँ पे स्टेटमेंट क्या कह रहा है, यहाँ पे कहा जा रहा है consider the transportation problem with two warehouse and two markets. यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमारा दो वायर हाउस है और यहाँ पे जो है दो वायर हाउस है और दो मार्केट्स हैं। क्या है, दो वायर हाउस है और यहाँ पे दो मार्केट यहाँ पे दी गई है। और जो वायर हाउस की कैपेसिटी है वो A one is equals to two और A two is equals to four है। एंड द मार्केट डिमांड यहाँ पे क्या है, B one is equals to three और B two is equals to three. Warehouse की जो कैपेसिटी है वो टू और फोर दी गई है और जो मार्केट की डिमांड है वो यहाँ पे थ्री और थ्री दी गई है, मतलब दोनों यहाँ पे सेम दी गई है। फिर क्या कह रहा है, कह रहा है let X I J be the quantity shipped from warehouse I to market J and C I J be the corresponding unit cost. जो सी आई जे है वो आपका इसके करस्पॉन्डिंग यूनिट कॉस्ट दी गई है। ठीक है, Suppose that C one one is equals to one, C two one is equals to one and C two two is equals to two. यहाँ पे C one one, C two one, C two two दिया है, बट यहाँ पे सी वन टू की जो वैल्यू है वो आपके ऑप्शंस में दी गई है। इनमें से कौन सा इस कंडीशन को पूरा टोटल जो कंडीशन दिया गया उसको सेटिस्फाई करेगा, वही सी वन टू की वैल्यू आपको बतानी है, वही आपसे पूछा गया है। यहाँ पे फिर कहा गया है देन, ये अगर बातें हैं टोटल, देन इसके बाद X one one, X one two, X two one, X two two, ये जो एलोकेशन इनके अकॉर्डिंग है वो क्या है टू जीरो वन थ्री, ठीक है, इज ऑप्टिमल. और ये जो इन्होंने किया है एलोकेशन ये ऑप्टिमल हो रहा है, ठीक है, तो ये जो है ऑप्टिमल वैल्यू देगा। और एलपीपी के अंदर हमारा यही मकसद ही होता है, कम से कम कॉस्ट लगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, यही हमारा मोटिव होता है linear programming problem के अंदर। तो वही चीज़ यहाँ पे ऑप्टिमल यहाँ पे बना दिया गया है, ठीक है, कम से कम कॉस्ट लगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो इस तरीके की जो भी होती है, ये तो हमने बिल्कुल बेसिक चीज़ें बताई है। और यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है इस तरीके से हम थोड़ा सा यहाँ पे आइडिया लेते हैं और बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं है। यहाँ पे वायर हाउस की जो कैपेसिटी है, यहाँ पे क्योंकि C one one, C one two, C two one, C two two मतलब टू क्रॉस टू की यहाँ पे बनानी है हमें, तो यहाँ पे अगर टू क्रॉस टू की बनानी है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है इसका जो एलोकेशन है वो टू जीरो वन थ्री है, जो भी है देखेंगे। बट यहाँ पे इसकी जो वायर हाउस है इसकी कैपेसिटी क्या है, कैपेसिटी यहाँ पे टू और फोर है। ये मान लीजिए ए आईज है, क्या है ए आईज है, और इसको मान लीजिए बी जे, ठीक है, जो भी है आप बी वन बी टू मानेंगे और ये इस तरीके से कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसकी वैल्यू दी गई है थ्री थ्री, ठीक है, थ्री और यहाँ पे भी आपका थ्री है। ये आपका जो है C one one, C one one की वैल्यू यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपकी वन है और ये तो आपका सी वन टू है, ध्यान से देखिए। फिर यहाँ पे क्या है C two one, C two one यहाँ पे वन है, सी टू टू यहाँ पे टू है, ठीक है। अब फिर जो एलोकेशन यहाँ पे किया गया है जिसके कारण इसका जो सोल्यूशन है वो ऑप्टिमल बन रहा है, वो चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। और यहाँ पे जो है, जो यहाँ पे एलोकेशन किया गया है टू जीरो वन थ्री, क्या है यहाँ पे टू, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे वन, ठीक है, ये वन है और ये थ्री है, ठीक है।
ठीक है, ये थ्री है। अब यहाँ पे देखिए जो एलोकेट किया गया है, क्या ये इसके जो है यहाँ पे टू है, ये टू है, ये जीरो, इन दोनों का सम करने पे क्या ये मिल रही है? बिल्कुल मिल रही है, मतलब एलोकेशन करेक्ट हो रहा है, ठीक है। अगर दिया है तो करेक्ट तो होगा ही होगा, ऐसा चेक करने के लिए आप कर सकते हो, ठीक है। ये वन है, ये थ्री है, थ्री वन, ये फोर हो रहा है, ये भी करेक्ट है। इसके कॉलम को जोड़िए, क्या थ्री आ रहा है? टू वन थ्री और जीरो प्लस थ्री, ये भी थ्री आ रहा है, मतलब ये भी करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इन्होंने एलोगेट किया है जिसके कारण इसका ऑप्टिमल solution मिल रहा है वो ये रहने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे हम सी वन टू की ऐसी कौन सी वैल्यू लें, और यहाँ पे जो एलोगेशन होता है यहाँ पे वन और सी वन टू का मिनिमम ही होगा। क्या है, वन और सी वन टू में जो मिनिमम होगा उसी के ऊपर हम जो है ये वैल्यू एलोकेट करते हैं, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे जो है वन और टू में मिनिमम कौन है, मिनिमम वन है, और इसके कारण यहाँ पे अगर टू फिल किया है तो वन इसकी मजबूरी है, इसे वन ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये चीज़ें हो जाएंगी। और यहाँ पे सी वन टू की वैल्यू अगर हम यहाँ पे ले लें वन, क्या है, अगर हम यहाँ पे वन ले लें, ठीक है, आप ध्यान से देखिए, अगर यहाँ पे हम इसको वन ले लेते हैं, क्या है, अगर हम इसको वन ले लेते हैं that means ये हो जाएगा, और यहाँ पे वन है, ये आपका सी वन टू है, सी वन टू की वैल्यू हम चेंज करते हैं क्योंकि यहाँ पे हम अगर वन ले लें और यहाँ पे देखिए अगर हम वन ले लेते हैं, देखिए यहाँ पे भी इस इंटरवल में भी वन है, इस इंटरवल में भी वन है क्योंकि जीरो टू थ्री है, यहाँ पे भी वन है और यहाँ पे वन हमारा नहीं है, ठीक है। सो यहाँ पे ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में वन है। अगर हम वन को यहाँ से एलिमिनेट कर दें, अगर हमारा जो है वन के लेने से ये चीज़ें अगर पॉसिबल नहीं हो रही है तो हमारा तीन ऑप्शन डिस्कार्ड हो जाएगा, जो बचेगा वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल देखते हैं कि वन से इन सब में प्रॉब्लम हो रही है या नहीं, ये चेक करना बहुत ही ज़रूरी है और देखना ये होगा कि यहाँ पे वन से प्रॉब्लम है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो जो चीज़ें हैं उसको हम पहले लिख लेते हैं। यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे हमारा टू है और फिर यहाँ पे जो एलोकेट करने वाले हैं यहाँ पे हम कर देते हैं वन, क्या है, वन एलोकेट कर देते हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे अब जो है वन और वन, अब यहाँ पे क्या है टू, यहाँ पे क्या है फोर, यहाँ पे क्या है वन, यहाँ पे क्या है थ्री। अब यहाँ पे ये दे दिया गया है, अगर दिया गया है तो इसका मतलब ये फिर से एलोकेट होगा टू पे और ये फिर से जीरो पे होगा और यहाँ पे फिर से वन होगा और यहाँ पे फिर से थ्री होगा।
अब देखिए अगर इन्होंने ऐसा कर दिया है तो यहाँ पे हम इस टू को इस पोजीशन यहाँ पे भी तो टू कर सकते हैं, यहाँ पे जीरो कर देंगे, यहाँ पे टू एलोकेट करके यहाँ पे जीरो कर देते हैं, और ये यहाँ पे टू किया है तो इसको वन कर देते हैं, और यहाँ पे जो है इसको जीरो किया है, इसको सॉरी ये थ्री करना है तो इसको टू कर देते हैं, क्या है इसको टू कर देते हैं, तो ये तो टू हो गया, और यहाँ पे जो है टू और वन क्या है, टू और वन ये थ्री हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये वन थ्री हो जाएगा, और यहाँ पे और इस तरीके से आपका एलोकेशन पॉसिबल नहीं हो पाएगा। क्या है, इस तरीके से एलोकेशन आपका पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एक चीज़ आप इस चीज़ को समझ लीजिए, क्या है, इसको छोड़िए, अभी एक चीज़ इंपॉर्टेंट है उसको पहले समझिए। समझना ये है कि यहाँ पे, यहाँ पे जो टू यहाँ पे फिल कर रहे हैं हम यहाँ पे भी तो फिल कर सकते हैं, ये समझिए आप। यहाँ पे अगर हम फिल कर देते हैं तब तो ये सब चीज़ें जो है सेट नहीं हो पाती है, और यहाँ पे इनके अकॉर्डिंग क्या है, यही चीज़ होनी चाहिए, और ऐसा भी तो हम कर सकते हैं, क्या है, ऐसा भी तो हम कर सकते हैं, क्योंकि वन और इसको मान लीजिए हम जीरो फिल कर देते हैं, क्या है, एक काम करते हैं इसको जीरो फिल कर लेते हैं। अगर हमने इसको जीरो फिल किया है तब तो मिनिमम ये होगा, और अगर यहाँ पे टू हो जाएगा तो यहाँ पे जो है ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी। क्या है, ये चीज़ें जो इसकी ऑप्टिमल वैल्यू को दे रही हैं वो तो नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि वन और जीरो में मिनिमम तो हम इसको भी ले सकते हैं, ठीक है, तब तो ये पॉसिबिलिटी नहीं रहेगी, ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रही है, तो इसका मतलब जो है जीरो वाले इंटरवल में इसको नहीं लिया जा सकता, ठीक है। अब वन की बात कर लेते हैं, जैसा कि अभी हमने पहले कह रहे थे, और यहाँ पे अगर हम वन फिल कर देते हैं, यहाँ पे वन फिल करते हैं तो वन और वन दोनों मिनिमम है। अब उसमें यहाँ पे भी ले सकते हैं, यहाँ पे भी ले सकते हैं, और ये कह रहा है कि यही चीज़ होनी चाहिए, तो यहाँ पे जो है ये क्या कर रहा है, ये भी डिस्कार्ड हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वन भी आप नहीं ले सकते, ठीक है, वन को लेने से भी यहाँ पे कंट्राडिक्टरी पोजीशन हो रही है, ठीक है, एलोकेशन यहाँ पे टू किया जा सकता है, ठीक है। अगर देखिए यहाँ पे अगर टू कर दिया तो यहाँ पे वन हो जाएगा, अगर यहाँ पे वन टू है, यहाँ पे जीरो कर दिया, यहाँ पे वन कर दिया है तो यहाँ पे थ्री कर देंगे, एलोकेशन तो पॉसिबल हो रही है, बट ये वाली नहीं है एग्जैक्ट पॉसिबिलिटी, ये भी है पॉसिबिलिटी, वो भी है, बट यहाँ पे हम अपने अकॉर्डिंग ये ले रहे हैं, काउंटर एग्जाम्पल की तरह इसको वर्क करवा रहे हैं, तो यहाँ से लेने से ये ऑप्टिमल वैल्यू नहीं देगा जब यहाँ पे एलोकेशन हम कर देंगे तो, ठीक है, और दिया हुआ एलोकेशन तो यही है, ठीक है, तो यहाँ से जिस इंटरवल में वन होगा वो इंटरवल भी हमारा सी वन टू की वैल्यू को नहीं देगा, और अगर वो उसको हम कर देते हैं तो यहाँ पे ये एलोकेशन नहीं रह जाएगा, ठीक है, और यही एलोकेशन एग्जैक्टली लेना है और यही लेना है, इसका मतलब वन वाले ऑप्शन में जिस भी ऑप्शन में वन इंटरवल में है उसको भी डिस्कार्ड करना पड़ेगा।
अब यहाँ पे अगर टू लिया जाता है, मतलब दो से बड़ी, दो या दो से बड़ी वैल्यू ली जाती है तो फिर क्या होता है, ठीक है, ये चीज़ देखते हैं। अगर हम दो या दो से बड़ी वैल्यू लेते हैं तो यहाँ पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है वो चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे अगर मान लीजिए हमने टू लिया या थ्री लेंगे या फोर लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे यही इंटरवल में बोला गया है टू टू फोर के बीच की, टू लीजिए, थ्री लीजिए, फोर ले लीजिए, five, sorry two three four, तीन वैल्यू में से कुछ भी आप लीजिए। इनफैक्ट यहाँ पे कुछ और भी बोलता तब भी चल जाता, बट यहाँ पे जो भी ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वही चीज़ें हम डिस्कस करेंगे ताकि आपको चीज़ें कंफर्म हो जाएं, ठीक है। यहाँ पे टू था और यहाँ पे टू है, यहाँ पे आपका वन है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमने टू ले लिया, अगर यहाँ पे टू ले लिया तो वन और टू में मिनिमम क्या है, टू है, तो मतलब ये एलोकेशन यहाँ पे टू जाएगा और यहाँ पे अगर टू हो गया तो इसके रो में क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ पे जीरो को एलोकेट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे अगर हमने टू को एलोकेट कर दिया तो यहाँ पे वन को एलोकेट करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे अगर वन हो गया तो यहाँ पे थ्री करना पड़ेगा। तो ये जो है टू जीरो वन थ्री, क्या है, टू जीरो वन थ्री की जो एलोकेशन दी गई है, ये एलोकेशन तो यहाँ पे परफेक्ट बैठ रही है। यहाँ पे अगर हम थ्री ले लें तब भी वन और थ्री में मिनिमम तो वन ही रहेगा, फिर यहाँ पे अगर हम फोर ले लें, वन और फोर में तो मिनिमम यही रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम दो या दो से बड़ी वैल्यू कोई भी लें तो यहाँ पे जो ये एलोकेशन इसका दिया गया है, जो इन्होंने दिया है, दे रखा है, वो तो परफेक्ट हो रही है। क्या है, अगर हम यहाँ पे सी वन टू की वैल्यू दो या दो से बड़ी लेते हैं तब यहाँ पे जो ये एलोकेशन दिया है ये परफेक्ट बैठ रहा है। तो यहाँ से हमारा option A, option B and option C discard हो जाएगा और फाइनली हमारा यहाँ पे जो डी ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे चाहे वो दो मार्क का क्वेश्चन हो, चाहे वो तीन, सॉरी दो मार्क का क्वेश्चन हो या फिर वन मार्क का क्वेश्चन हो gate के अंदर स्पेशली, तो यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा सा अगर आप माइंड यूज करते हो तो क्वेश्चन इजी वे में सॉल्व हो जाता है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पे आपको प्रेशराइज्ड नहीं होना है, gate के पेपर को देखना है, अच्छे तरीके से एनालाइज करना है। और वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके, अगर आप CSIR NET की प्रिपरेशन करते हो तो यहाँ पे जो है वो बहुत सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे कि आपसे ईजिली हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इतने लेंदी क्वेश्चंस नहीं होते हैं, बट थोड़ा सा हाँ कैलकुलेशन तो होती है, वो चीज़ें तो आपको करनी पड़ेगी, ओके। तो इस तरीके से आप linear programming problem के क्वेश्चन को खास करके ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम में इस तरीके के ट्रिक और टेक्निक आप यूज कर सकते हैं और इजी वे में अपने आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Take care and bye bye.